शफक को भी साथ में डाला जा रहा है। बहुत अच्छे से बिहेव किया हमने, एक दूसरे को केक खिलाया तो आंटी ने मेरे को हक किया, शहजान भी बहुत अच्छे से बात कर रहा था। यार वो मेरे और रुबीना का रिश्ता था, आप उस वक्त इंडस्ट्री में भी नहीं। जिया ने अपना गेम प्ले लास्ट वीक बदल गया, सडनली सेल्फिश मोटिव पे चली जाके मुझे नॉमिनेट कर सकती है अगर वो ये कर सकती है। और मैं ये सबको कह सकता हूँ और सबने मुझसे कहा भी है कि सबको टूटते हुए देखा कि ये बंदा नहीं है। वो बहुत सारे हैं यार, अभी तो बिग बॉस के बाद तो मैं शॉक हो गया था, बार बार मम्मी से मैं अंदर वही पूछ रहा था, बाहर सब ठीक है, बाहर सब ठीक है, बाहर सब ठीक है। मेरी मम्मी बता भी नहीं सकती बाहर सब ठीक नहीं है। नहीं नहीं, काफ़ी सारे रूमर्स थे जो मुझे अपने प्रेस कॉन से पहले बहुत वियर्ड लगे और शॉकिंग लगे, कहाँ से आ रहे हैं, कहाँ उड़ते हुए तीर आ गए थे मेरी तरफ। एक शफक वाला कि जो ग्यारह साल पहले हमने काम किया था उसको लेके अभी कुछ कहा जा रहा है कि मेरे और उनके बीच में कुछ था, वो शॉकिंग था। मतलब फिर मेरा दिमाग काम करता है कि सिर्फ इसलिए क्योंकि मेरे और फलक की फ्रेंडशिप है, इसके वजह से अब मेरे और शफक को भी साथ में डाला जा रहा है। तो मैंने ठीक है यार, हमारी इंडस्ट्री में कभी भी कुछ भी हो सकता है, कभी भी बम फट सकता है। हाँ, मेरी फलक से बात हुई और फलक ने मेरा इंटरव्यू देखा, उसकी मॉम ने भी देखा, तो उन्होंने देखा कि अविनाश हमने देखा तुमने क्या बोला मीडिया में, एंड it was okay. मैंने बोला ओके, बस उससे ज़्यादा उन्होंने मुझसे कुछ पूछा नहीं है और कुछ था ही नहीं तो बोलें क्या, मतलब कोई मुद्दा तो होना चाहिए ना, किस चीज़ पर डिस्कशन हो। तो उन्हें भी पता था कि वो बात बेतुकी है। और दूसरा मुझे शॉकिंग लगा जब पलक ने अपने डैड के हार्ट अटैक का जिम्मा मेरे पे डाला। वो कहाँ से आया नहीं पता, क्योंकि मेरे डैड और उसका भाई हमेशा टच में रहे हैं, क्योंकि कुछ अकाउंट्स सेटल करने बाकी थे, काफ़ी महीनों तक टच में रहे हैं, मैं कह सकता हूँ कि ऑलमोस्ट एक साल तक टच में थे। और हमेशा मेरे डैड ने मुझे स्नैपशॉट्स भेजे हैं व्हाट्सएप के चैट के, कि जब वो पूछते थे कि अंकल आंटी कैसे हैं, हमेशा ये बात यहीं से शुरू हुई है कि अंकल आंटी कैसे हैं। और मैं और वो भी कुछ म्यूचुअल पार्टीज़ में मिले हैं, जबकि मेरा पहला सवाल ही ये होता था कि अंकल आंटी कैसे हैं। और हमारे कुछ म्यूचुअल फ्रेंड्स भी हैं। तो ये सब चीज़ों होने के बावजूद हमारे तक कभी ये बात पहुंची ही नहीं हार्ट अटैक वाली। तो और ये हो गई थी तो अब क्यों आ रही है? तो ये यार फिर I have nothing to say on it, it's irrelevant. यार अब तो ऐसा हो गया ना कि पलक की मुझे कोई बात शॉकिंग लगती ही नहीं है, वो कहने के लिए कुछ भी कर सकती हैं और it's okay, it's again it's irrelevant. हाँ, सेकंड सेकंड डे पे मैं और जैड इनवाइटेड थे डिनर के लिए फलक के घर पे, क्योंकि जैड की फ़्लाइट थी रात को दुबई के लिए, तो फलक चाहती थी कि मैं और जैड साथ में उनकी एक्सटेंडेड फैमिली के साथ डिनर करें। तो उस पर शहजान भी मिला था हमसे और उनकी पूरी फैमिली बहुत वेलकमिंग है, बहुत ही एक मैं कह सकता हूँ वार्म हार्टेडली welcome हुआ हमारा, और बिल्कुल ऐसा ही लगा कि हम उस घर में उस फैमिली में पहली बार बैठे हुए हैं। नहीं, ऐसा कुछ बोलने की ज़रूरत ही नहीं लगी। आंटी ने बहुत अच्छे से बिहेव किया, हमने एक दूसरे को केक खिलाया तो आंटी ने मेरे को हक किया, शहजान भी बहुत अच्छे से बात कर रहा था, तो अब ऐसे सवाल पूछे ही नहीं गए, जो कि बहुत अच्छी बात है, ऐसे सवालों की ज़रूरत ही नहीं थी। नहीं, एक कंफर्ट लेवल है उसके और मेरे बीच में, और जब वो लड़की इतनी मैच्योर्ड है तो उसके घर वाले भी कहीं ना कहीं वैसे ही सोच रखेंगे। तो और हम दोनों में से कभी भी किसी ने ऐसा कुछ बिहेवियर ना ऐसा कोई इमोशन दिखाया हो जिसे लेके हमें कुछ कोई सवाल उठे, तो उसके वजह से कोई सवाल ऐसे उठे ही नहीं, ना ही कोई डिस्कम्फर्ट था। वो तो हाँ, वो तो मुझे जवाब मिला ही मिला। उसका ये कहना था कि भाई ऐसा कुछ नहीं है कि मेरी दोस्ती सिर्फ इस घर तक ही सीमित है और बाहर नहीं होगी। वो उनके कुछ बैकलॉग्स हैं क्योंकि उनकी प्रायोरिटी रिलेशनशिप नहीं है, इस वजह से उत्तेजित होकर उन्होंने उस घर के अंदर ऐसा कर दिया कि मैं शायद गुम भी हो सकती हूँ, क्योंकि कुछ रीजंस हैं उनकी पर्सनल लाइफ के जो मुझे भी नहीं पता है और जिसकी क्लैरिटी मुझे भी नहीं है, और वो मैं ज़बरदस्ती किसी से माँगता भी नहीं हूँ। जब वो कंफर्टेबल होंगी मुझे दे देंगी कि उन रीजंस, उनके खुद पर्सनल रीज़न के वजह से उनकी ज़िंदगी में जो कुछ भी हुआ है, उनका ये मानना है कि उन्हें रिलेशनशिप नहीं चाहिए था, जिसकी वजह से उन्होंने उस शो में ऐसा बोला। यार अगर ये आप लोगों को भी कहीं ना कहीं शॉकिंग लगी लगा ही होगा तभी ये सवाल आया है, which I can think. So definitely ये शॉकिंग है, लेकिन अब ना ये चीज़ ऐसी हो गई है मेरे लिए कि अब मुझे कुछ शॉकिंग लगने ही नहीं वाला है। Like I am ready for anything. मतलब वो कुछ भी कह सकती हैं, वो कुछ भी कर सकती हैं। अब वो यार वो मेरे और रुबीना का रिश्ता था, आप उस वक्त इंडस्ट्री में भी नहीं आई थी और आपने कुछ देखा भी नहीं है, तो उस बारे में तो आप कमेंट ना ही करें तो बेटर होगा, क्योंकि मैंने भी आपके किसी निजी ज़िंदगी को लेके कमेंट नहीं किया है जो आपके थे, है ना। मैंने भी तो किसी का नाम नहीं लाया है और मैं भी तो उन्हें जानता हूँ, तो लाने के लिए मैं भी तो ला सकता हूँ, पर मुझे नहीं लाना। वो आपका कहानी है जो आप अपने दिमाग से लेके आती हैं और ये मेरी ज़बान है जो मैं अपने दिमाग से लेके आता हूँ। आपको जो करना है करें। नहीं, कभी आएगा भी नहीं सर। मेरे और रुबीना का रिलेशनशिप ब्रेकअप होने के बाद भी हमारे अंदर वो रेस्पेक्ट है जो वो मुझे एक प्लेटफॉर्म पे रखती हैं कि हाँ अविनाश जैसा भी था वो अविनाश मेरी ज़िंदगी का एक हिस्सा था और रुबीना जैसी भी थी मेरी ज़िंदगी का एक हिस्सा थी। कोई ब्रेकअप सुहाना नहीं होता, हर ब्रेकअप में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती है, इसीलिए वो ब्रेकअप होता है। और स्पेशली जब मेरे और रुबीना के रिलेशनशिप की बात करें तो वो साढ़े चार साल का रिलेशनशिप था, ठीक है, तो वो भी सुहाना तो नहीं रहा होगा, लेकिन फिर भी ब्रेकअप करने का भी एक तरीका होता है, फिर भी एक रेस्पेक्ट मेंटेन की जा सकती है। ज़रूरी नहीं है कि धज्जियाँ उड़ाई ही जाए, और ज़रूरी नहीं है कि अगर ब्रेकअप हो गया है तो उस इंसान में सिर्फ खामियाँ ही हैं, ठीक है ना। तो कुछ तो अच्छा होगा, इसकी वजह से आपने ये सुहाना समय बिताया साढ़े चार साल। अगर वो इंसान अच्छा ही नहीं होता तो आप साढ़े चार साल कर क्या रहे थे? और इंसान खुद के गिरेबान में जाग के देखेगा ना तो उसे कहीं ना कहीं खुद की मिस्टेक्स भी नज़र आएंगी। तो मेरे ख्याल से वही एक सच है इस ज़िंदगी का जो हर इंसान को समझना चाहिए कि how to grow in life. जब तक इंसान खुद के गिरेबान में झांक के नहीं देखेगा ना, वो कभी ग्रो नहीं करेगा। तो मैंने तो अपने गिरेबान में झांक के देखा है, मैं मानता हूँ मेरे में बहुत गलतियाँ हैं, लेकिन शायद कोई और झांक ले तो थोड़ा सा और बेटर हो जाएगी लाइफ। यार पता नहीं यार, मेरे कुछ कर्म हैं जो जिसकी वजह से मेरे साथ ऐसी सारी चीज़ें हो रही हैं। और यार मैं हूँ, मैं दिल वाला आदमी हूँ यार। वो आपने देखा होगा घर में कि भले वो बात जिया की रही तो ठीक है, हमारी शुरुआत में जो कुछ भी हुआ नॉमिनेशन नॉमिनेशन को लेके हो गया। जब मैंने उसे एक बार बोल दिया कि I am all in, तो फिर मैं ऑल इन हूँ। फिर ठीक है यार, गेम है, उसे खेलने का एक तरीका है, बट उसकी कोई रूल बुक नहीं है कि बिग बॉस के गेम को ऐसे ही खेला जा सकता है। तो मैंने चुना वही खेलने का रास्ता जैसा मैं हूँ। अगर मैं दिल से सोच रहा हूँ तो मैं दिल से खेल रहा था। अगर आपको उस वक्त अपना रास्ता चेंज करके दिमाग से खेलना है तो वो आपका रास्ता था। तो या धोखे अब जो भी हैं मिले हैं, अब मेरी ज़िंदगी के हिस्से हैं, मैं तहे दिल से उन्हें एक्सेप्ट करता हूँ और जो सीख मिलती है वो सीखता चलता रहता हूँ। यार मैं उनको लेके जो मेरे दिमाग में जजमेंट थी, क्योंकि मैं जिया को बहुत ही कम जानता था उस घर पे मिलने से पहले, तो मैं उसकी वजह से जिया को उस घर के अंदर किसी और परसेप्शन से लेके जज करूं वैसा मैं करना नहीं चाहता था। जैसे उन्होंने मुझे अपनी पर्सनालिटी वहाँ दिखाई, जब हमारी पहली लड़ाई हुई जो मुझे बहुत बुरा लगी और मैंने उन्हें नॉमिनेट कर दिया, फिर उन्होंने मुझे नॉमिनेट कर दिया, फिर वो चीज़ एक पॉइंट पे आके क्लियर हो गई, तो मैं क्लियर हो गया था। फिर मैंने अपनी स्लेट साफ कर दी थी। फिर हमारी दोस्ती गहरी होती गई, मैंने उन्हें हर जगह सपोर्ट किया, हर टास्क में मैंने उन्हें नंबर वन पे रखा। अगर बात आती थी मेरे लड़ने की, पर आउटकम होता था जिया का, जिया के फेवर में कि मैं लड़ा, जिया को कैप्टन बना, मैं लड़ा, चेयर पे मैंने जिया को बैठने में सपोर्ट किया। तो फेवरिज्म मेरी तरफ से जिया हमेशा ही रहती रही, क्योंकि मैंने तो उन्हें दिल से दोस्त माना था। अब आउटकम कुछ और निकला, फिर मुझे थप्पड़ मिला, तो मैंने वो भी खा लिया। तो ठीक है, अब क्या कर सकते हैं। हाँ, वो मुझे बुरा लग रहा था क्योंकि उनकी जैड से लड़ाई हो गई थी और फिर मुझसे लड़ाई हो गई क्योंकि मुझे उन्होंने नॉमिनेट कर दिया। तो मैंने उनके, मैंने तो उनको मुंह पे कह दिया कि यस I am hurt, मैं कुछ नहीं कर सकता इस बारे में, मैं जो भी है मुंह पे सच बोलूंगा कि ठीक है अपनी दोस्ती एक तरफ, लेकिन तुम ऐसा खेलोगी मैंने कभी सोचा नहीं था। तो अब उनके पास ऑप्शन ही क्या बचे थे बैठने के लिए, एक पूजा जी थी और एक अभिषेक था। तो अब वो जाके इधर उधर अकेली बैठी हुई थी, मैंने देखा भी वो वॉशरूम में अकेली बैठी हुई है। तो मैं ही गया पूजा जी के पास बोलने के लिए कि पूजा जी जाओ देख लो वो अकेली बैठी हुई, मुझे अच्छा नहीं लग रहा। तो जैड का मुझसे ये कहना था कि तू क्यों, मतलब इतना सॉफ्ट हार्टेड क्यों है तू? मतलब यार अब मेरे को बुरा लग रहा था तो लग रहा था ना, मैं क्या करूँ, मैं हूँ ऐसा इंसान, मैं अपनी फीलिंग से ही भाग जाऊंगा तो क्या ही इंसानियत बची। हाँ, क्योंकि मुझे अभिषेक के इंटेंशंस किसी भी एंगल से गुड तो नहीं लगे। वो elvish उनका दोस्त है तो उन्हें बुरा लग रहा था, तो वो डिफेंड कर रहा था कि भाई उसके इंटेंशन ऐसे नहीं थे। तो मैंने उसे वही कहा कि उसके इंटेंशन गुड थे, ऐसा तू कैसे समझ सकता, मतलब कौन से एंगल से तेरे को उसके इंटेंशंस बुरे नहीं लगे। तो elvish भी चुप हो गया, वो भी हंस ही रहा था मेरे सामने।
तो क्योंकि एल्विश है तो समझदार, वो समझ जाता है, बट वो ना दोस्ती की वजह से वहाँ फंसा हुआ है। अब धीरे धीरे उसको चीज़ें क्लियर होती जा रही है कि भाई वो जो कुछ भी है वो ना उसके लिए गेम गेम है और दोस्ती अपनी साइड पे है। तो अगर उनके बीच में लड़ाई हो रही है, दोनों एक ही कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, दोनों एक दूसरे के कंपटीटर्स हैं, तो ये तो होना ही था। कमिंग डॉट, और एक ना एक पॉइंट पे वो फॉलोअर्स पे आई जाएगी बात और वोटिंग पे आई जाएगी बात। यार अभिषेक इनसिक्योर मुझे पहले भी होता हुआ दिखा है, क्योंकि ये जो फीलिंग्स होती हैं जो इंसान के अंदर दिखती हैं, जैसे कि ओवर कॉन्फिडेंस, इंसान के अंदर जब एरोगेंस आ जाता है तो ये इंसान को किसी और का खुद का गलत होना दिखता ही नहीं है, बाकी सबका गलत होना ही दिखता है। तो ये सारी चीज़ें तभी आती है क्योंकि इंसान के अंदर कहीं ना कहीं इनसिक्योरिटी छुपी हुई होती है। तो अभी पहले वो किसी और चीज़ों को लेके इनसिक्योर हो जाता था, मुझे भी लेके इनसिक्योर हो जाता था, वो एल्विश को लेके इनसिक्योर है, एल्विश की फॉलोइंग को लेके इनसिक्योर है, उसे वाइल्ड कार्ड विनर नहीं बर्दाश्त होता, तो वो उसके दिमाग में तो कुछ और ही चलता रहता है, वो है थोड़ा सा ऐसा इनसिक्योर, जबकि एल्विश की तरफ से ऐसा कुछ नहीं है। या वो बहुत ही मतलब बहुत ही बचकांडी चीज़ें हैं, मतलब उसकी मम्मी तो कहेंगी कहेंगी, समझाएंगी समझाएंगी उसको, पर वो समझता ही नहीं है और वो वही बार बार वहीं चले जाता है। तो फिर मुझे ऐसा लगने लगा कि यार इसके पास और कुछ है नहीं कहने को, क्या कह लेगा कि मैंने कोई गलती की है अंदर, ऐसी कोई बड़ी गलती जिसको लेके वो पिन पॉइंट करे, नहीं। मैंने कोई गालियाँ दी है, नहीं। मैंने कोई फाउल लैंग्वेज यूज़ की है, नहीं। तो क्या बोलेगा मेरे बारे में? तो कुछ तो बोलेगा, तो छत्तीस ही बोलता रहे। तो मैं I am proud to be thirty six. मैं अठारह साल का था जब इंडस्ट्री में आया था और अठारह साल में कुछ इंडस्ट्री में हो गए हैं, और इस इंडस्ट्री में बहुत जल्दी भूल जाते हैं लोग। तो मैं अभी तक अपने आप को यहाँ पे मेंटेन करता आया हूँ और आज भी कहीं ना कहीं मैं अपना स्टैंड देखता हूँ कि हाँ इंडस्ट्री में मुझे लोग पहचानते हैं और मुझसे कुछ ना कुछ एक्सपेक्ट करते हैं कि हाँ चलो अविनाश है तो ऐसा होगा, अविनाश है तो ऐसा होगा, and people do respect me and I feel proud about it. और मैं यही कमाई है मेरी अठारह साल की, तो मुझे कोई गम नहीं है उसमें कि अगर वो मुझे छत्तीस साल का कह रहे हैं तो कहते रहें। और मैं ये सबको कह सकता हूँ और सबने मुझसे कहा भी है कि सबको टूटते हुए देखा कि ये बंदा नहीं हिला, ये हिला ही नहीं। मैं एक दिन हुआ था जब मेरे को सिर्फ मम्मी पापा की याद आ रही थी और अपने घर की याद आ रही थी, उस दिन मैं थोड़ा सा लो हुआ था और पूजा जी ने पकड़ लिया था कि इसको आज कुछ है। मतलब पूजा जी ने बोला क्या है, मतलब कुछ नहीं, मेरे को सिर्फ थोड़ा सी याद आ रही है मम्मी पापा की, बट ऐसा नहीं था कि मैं रो दूँ या मैं टूट गया हूँ या फिर मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा, ना ना ना, वैसा तो बिल्कुल नहीं हो सकता। पूजा जी ने आके मुझे हक किया, मैं ठीक हो गया था। यार मैं डेफिनेटली अपने आप को टॉप फाइव में देखना चाहता था, सिर्फ इस वजह से नहीं क्योंकि मैं वो समझता हूँ कि मुझे टॉप फाइव में होना चाहिए, क्योंकि मैंने अपना गेम का प्रोग्रेस देखा। अगर मैं पहले जनता था तो बाद में मैं गेम चेंजर अविनाश बना हूँ, तो अगर मैं उस पर्सपेक्टिव से सोचूं तो मुझे डेफिनेटली टॉप फाइव में होना चाहिए था। और जैसा मैं डिग्निफाइड तरीके से खेल रहा था और मुझे, मुझे, मुझे कहा गया कि मुझे किसी और कंटेस्टेंट से कंपेयर नहीं किया जा सकता अभी तक के सारे सीजन में, तो कहीं ना कहीं मैं डिजर्व करता था टॉप फाइव में। यस यार, कौन डिजर्विंग नहीं है ये कहना थोड़ा सा गलत होगा, क्योंकि अगर वो पहुंची है वहाँ तक तो वो डिज़र्व करती है, भले वो उनका गेम प्ले है कि वो पूजा जी के साथ पहुंची हो। जैसे अब जिया ने अपना गेम प्ले लास्ट वीक बदल गया, सडनली सेल्फिश मोटिव पे चली आके मुझे नॉमिनेट कर सकती है, अगर वो ये कर सकती है तो बेबिका ये क्यों नहीं कर सकती? तो किसका कैसा भी गेम प्ले हो, टॉप फाइव में पहुंचना ज़रूरी हो, पहुंच गई ना, बात खत्म। हाँ, पर उन्होंने मुझसे कहा कि अविनाश जब मैं ये बात कर रही थी ना, तुम मेरे दिमाग में आखिरी इंसान थे, क्योंकि तुमने पूरे घर में पचास दिन में एक भी काम ऐसा नहीं किया है कि मैं तुम पे ये लांछन लगा सकूं। उन्होंने मुझसे आके कहा ये उसी वक्त, उसी टास्क के बाद। तो मुझे पता था ये मेरी तरफ नहीं आ रहा है, क्योंकि मैंने ऐसा कुछ किया ही नहीं है जिस पे मेरे पे वो कीचड़ उछाला जाए। तो जब मैंने कुछ ऐसा किया ही नहीं है तो मैं क्यों अपने पे वो चीज़ लूँ, वरना मैं वहीं डिफेंड करना शुरू कर देता। तो पता नहीं क्यों बिग बॉस में पहले भी सीनियर लोग नहीं आए हैं क्या? बहुत सारे सीनियर लोग आए हैं, बहुत दिग्गज लोग आए हैं और आते रहेंगे। बिग बॉस शो ही ऐसा है, इसका मतलब ये नहीं किसी के पास फ़ोन है या स्क्रिप्ट है। रही बात पूजा जी की ज़िंदगी की, तो वो पूजा जी हैं। अब उससे लेके अगर यहाँ दो लोगों को और बातें करने का मौका मिल रहा है तो वो करेंगे, क्योंकि ये चीज़ हाइप हो रही है, तो आप भी तभी तो पूछ रहे हैं ना। तो मुझे लगता नहीं इसमें कोई बेस है, बेतुकी बात है। यार ऐसे तो बहुत कुछ वायरल होता है, मेरे बारे में भी बहुत कुछ वायरल हुआ है, उसमें आधी चीज़ों में हकीकत है नहीं, इसलिए तो मैं आराम से डील करता हूँ उनके साथ। मुझे किसी भी चीज़ पे अंधविश्वास नहीं है, चाहे वो एस्ट्रोलॉजी हो चाहे वो न्यूमरोलॉजी हो। तो वो जनार्दन जनार्दन जी ने जो कुछ भी मुझे कहा मेरी फैमिली के बारे में, मेरी मम्मी के बारे में, या मेरे पास्ट रिलेशनशिप के बारे में, या मेरे आने वाले रिलेशनशिप के बारे में, ठीक है, उन्होंने जितना कहा मैंने सुन लिया। और ऐसा कुछ नहीं है कि वो मैं वही सोच के चलूँगा और वही ज़िंदगी में करूँगा और उससे मेरे को ज़्यादा ऐसे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। मेरा अंधविश्वास नहीं है उन चीज़ों।